ऑनलाइन कक्षा में आपका स्वागत। आज हम Shrimadbhagwat गीता के पचासवें श्लोक का द्वितीय अध्याय के पचासवें श्लोक का अध्ययन करेंगे। इस श्लोक में भगवान श्री कृष्ण क्या है, निष्काम कर्मयोग के आचरण का उपदेश देते हुए कहते हैं कि जो निष्काम कर्म की बुद्धि से युक्त पुरुष होता है वो क्या करता है कि पाप और पुण्य दोनों को इस संसार में छोड़ देता है। इसलिए हे अर्जुन, तुम समत्व बुद्धि रूप योग में लग जाओ, क्योंकि यह योग ही कर्मों में कुशलता है। क्या कहते हैं देखिए, बुद्धि युक्तो जहाति इह उभे सुकृत दुष्कृते तस्मात् योगात् योगाय तस्मात् योगाय युजस्व योग कर्मसु कौशलम। क्या कहते हैं कि सुकृतः दुष्कृत बुद्धि युक्तः, बुद्धि से युक्त पुरुष जो है, निष्काम कर्म योग की बुद्धि से युक्त पुरुष सुकृतः दुष्कृते, पुण्य और पाप उभे इन दोनों को यह मतलब इस संसार में छोड़ देता है। इसलिए तस्मात् योगाय युजस्व, इसलिए क्या है, तुम समत्व बुद्धि रूप योग में क्या है, युजस्व मतलब लग जाओ, क्योंकि योगः कर्मसु कौशलम, क्योंकि यह योग ही कर्मों में कुशलता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि बुद्धि युक्तः सुकृतः दुष्कृते उभे इह जहाति, निष्काम कर्म की बुद्धि से युक्त पुरुष जो है वह सुकृतः पुण्य और पाप, दुष्कृतः पाप, इन दोनों से को इन दोनों को यह जहाती इस संसार में क्या है, छोड़ देता है। तस्मात् इसीलिए तुम क्या है, योगाय युजस्व, समत्व बुद्धि रूप योग में क्या है, लग जाओ, क्योंकि योगः कर्मसु कौशलम, योग ही क्या है, कर्मों में कुशलता है। भगवान श्री कृष्ण जो है निष्काम कर्मयोग का उपदेश प्रदान करते हुए कहते हैं कि पुण्य और पाप का त्याग, हे पार्थ, जो पुरुष निष्काम कर्म की बुद्धि से युक्त होता है वो पुण्य और पाप दोनों को इस संसार में त्याग कर मुक्त हो जाता है। व्यक्ति किसी कामना से ही कर्म करता है, वह कर्मों के फल को चाहता है। यह कर्म फल की कामना ही उसे कर्म बंधन में बांधती है। फलतः वह जो भी शुभ अथवा अशुभ कर्म करता है उसको उसे पुण्य और पाप प्राप्त होता है। और इसके विपरीत यदि व्यक्ति किसी भी कार्य को यह कर्म करना मेरा कर्तव्य है, इस भावना से समत्व बुद्धि पूर्वक निष्काम कर्म करता है तो उसे इस कर्म का फल पुण्य अथवा पाप कुछ भी प्राप्त नहीं होता। इस प्रकार वह पुण्य पाप दोनों को इस लोक में परित्याग कर देता है। समत्व, अतः हे पार्थ, तुम समत्व बुद्धि रूप इस निष्काम कर्मयोग का सतत आचरण करो। यह निष्काम कर्मयोग ही मानव का कल्याण का कारण बनती है। हे पार्थ, जो व्यक्ति समत्व बुद्धि संपन्न होकर के निष्काम भावना से कर्म करता है, वह कार्यकुशलता को प्राप्त करता है और निष्काम कर्म योग द्वारा मनुष्य को कर्म बंधन शिथिल होते रहते हैं। अतः तुम योग कर्मों में कुशलता है, योग ही कर्मों में कुशलता है। निष्काम भावना पूर्वक कर्मों को संपन्न करना ही योग कहलाता है। धन्यवाद।